एक दिन मैं बस यूही एक घीत गुन-गुना रहे थी, आप जानना चाहेंगे कौन सा? तुझसे नाराज नहीं जिन्दगी, हैरान हूँ मैं। अचानक देखा कि जिन्दगी मेरे सामने आकर खड़ी हो गई और बोली क्या बात है, क्यों हैरान परिशान हो? मैं पहले तो सूच में पढ़ गई, नहीं, कुछ भी तो नहीं, फिर हिम्मत करके बोली, जिन्दगी तो इतना क्यों सताती है, क्यों तड़पाती है, जंद कत्रे मुजगानों के देकर क्यों रुलाती है, कभी तो खुशियों का दिन बन जाती है, तो कभी दुखों की काली रात, कभी प्यार का नग्मा, सुहाना सफर, तो कभी संगर्ष, कभी पहली बन जाती है तो, तो कभी पतचड़ है, तो कभी वसंत, आखिर खुशी के साथ गम क्यों जुड़ा है, और मिलन के साथ जुदाई, आसान क्यों नहीं है तो, आखिर क्या सिखाना चाहती है, इतनी जद्दो जहेद, इतनी उलजने क्यों है, इतना संगर्ष, इतनी मुश्किले क्यों है, क्य जिन्दगी बोली, सुनो, तुम्हे रुलाती हैं तुम्हारी महत्वा कांग्शाएं, तुम्हे हसाती हैं तुम्हारी कल्पनाईं, तुम्हे उल्जाती हैं तुम्हारी धार्नाईं, तुम्हे दर्द दीता है तुम्हारा नजरिया, तुम्हे बेचैन करती हैं तुम्हारी ख तुम्हारी ही मान्यताओं का नतीजा है। वाइस डिवाइन की इस एपिसोड में। मैं हूँ कुसुम, नमस्कार, धन्निरंकार। किसी ने कहा है कि जैसी चाहो लिख लो, कहानी अपनी, खाली पन्नों से भरी किताब है जिन्दगी। लेकिन हाँ, लिखने से पहले अच्छी तरह से सोच लेना, फिर मिटने वाला नहीं है। किसी ने ये भी कहा है कि बिना इरेजर के ड्राइंग बनाने की कला है जिन्दगी। जो मैंने अपने विश्वास, अपने मान्यताओं, आदतों, वसूलों और कर्मों से एक बाद लिख लिया न, वही मेरा सच है। इसलिए ये जरूरी है कि जिन्दगी में किसी भी विश्वास, मान्यता या धार्णा को बनाने से पहले सौ बार सोचा जाए। क्योंकि मान्यताओं हमारी जिन्दगी में बहुत गहराई तक, हमारी जड़ों तक उतरती हैं। और हाँ, ये जरूरी नहीं, जो मैंने माना है वही ठीक हो, वही सच हो, वो गलत भी हो सकता है। इसलिए इतनी गुंजाईश रखें कि उसे समय पर और हालात के बदलाव के साथ बदला जा सके। अंडमान की एक जन जाती के बारे में पढ़ रही थी, बहुत सी अजीब और गरीम मान्यताएं हैं उनकी, ये लोग अभी भी सदियों पुरानी सभ्यता में जी रही हैं। उन्हें नहीं पता कि दुनिया कितनी बदल गई है। इन्हें इलेक्टरिसिटी, टीवी, मोबाइल फोन्स, इंटरनेट, हवाई जहास क्या होता है नहीं पता। ये लोग बारी दुनिया से कोई संपर कहीं नहीं रखना चाहते। और तो और अगर उनके किसी बच्चे का रंग उनके रंग से मैच नहीं करता ना तो वे उसे मार देते हैं। ये उनके लिए बहुत सहच है। जबकि हम और आप कहेंगे अरे ऐसा कैसे कर सकते हैं ये लोग। जी हाँ, ऐसा ही करते हैं। और वे बदलना भी नहीं चाहते। उनकी मान्यताओं की जड़े इतनी गहर हैं कि वे उसे किसी क्लिमत पर नहीं चोड़ना चाहते। और हाँ, वहाँ जाना मना है। जाने की तो सोचिएगा भी मत क्योंकि अमेरिका के जॉन एलिन शाओ किसी तरह वहाँ पहुँच गए थे। लेकिन वो जिन्दा नहीं बचे। जो उन्हें बदलने या उनसे मिलने की कोशिश करता है, वे उसे मार देते हैं। बहुत अजीब रीतिरिवास और मान्यताएं हैं उनकी, जिनका वो शितत से पालन करते हैं। हमें और आपको ऐसा लग सकता है कि उनकी मान्यताएं या धारनाएं गलत हैं, उन्हें नहीं लगता। अब आप सोचेंगे कि वाइस कर रहे हैं। जी हां, हम भी कर रहे हैं। हम उन्हें दूर से देख रहे हैं ना, इसलिए हमें अजीब लगता है। अगर हम खुद को भी दूर से या किसी और की नजरों से देखेंगे ना, तो हमें लगेगा कि हम भी बहुत सारी ऐसी धारनाओं और मान्यताओं में के साथ. गुरुदा रखके दिल विच एके दागा करो। संत जनादे संगत घर के लब दे सोच विचार करो। गुरे जतन ने सारे चूठे चूठे ने सब मौरुपा। मोडे के मने नू दुनिया वल्लों चित गुरुदे चरिडी प्ला संत जनादे संगत घर के लब दे सोच विचार करो। में अब दी सोच विचार करो। मैं दुनिया दा करता करता। मालक ते दातार विये। ऐसे दाड़ बडले बंदे। मैं मालक घरतार विये। संत जनादी संगत करके लब दी सोच विचार करो। लेतन जो परेखजाने लेतन जो परेखजाने ओ, हो साहु कार बने। ओ, हो साहु कार बने। कर्यावतार उसनु मिलदा। दास जिया एक वार बने। संत जनादी संगत करके लब दी सोच विचार करो। संत जनादी संगत करके लब दी सोच विचार करो। सिंदगी की अधिरी राहों पर ये सद्गुरू के पावन शबद ही हमें रास्ता दिखाते हैं। वरना किसी ने तो ये भी कहा है कि मेरी जमीन पे फैला है आस्माने अदम, अजल से मेरे जमाने पे एक जमाना है। मैं तो कहती हूँ कि कई जमाने हैं हम पर थोपी हुए। जेहां ये धरती एक ही है और इस पर बसने वाले हम सभी केवल इंसान। लेकिन सभी इंसानों की अलग-अलग दुनिया है। अलग-अलग मान्यताएं, धार्नाएं और वसूल है। कुछ ऐसी मान्यताएं, धार्नाएं भी हैं जो जन्म के साथ हमें मिली। कुछ समय के साथ हम पे थोपी गई। और कुछ वे छोटी-छोटी मान्यताएं जो हमारे संगी साथी हमें दे देते हैं। और कुछ वो हैं जिसे हम खुद ही अपनी पसंद नापसंद के हिसाब से अपने उपर ओड़ लेते हैं। फिर यही मानेताएं, यही धार्णाएं हमें जीने लगती हैं, हम नहीं जीते। मैंने सुना, बिटेन के एक गाव में लोग बिना कपड़े के रहते हैं, तो अरब कंट्रीज में पूरे कवर्ड, कहीं गोरा रंग खुबसूरती हैं, तो कहीं सावला रंग, कहीं छोटा कद अच्छा माना जाता हैं, तो कहीं लंबा कद, जापान में जहां मोटा होना गैर क कानूनी है, तो मारिशस और अफरीका के कुछ स्थानों पर मोटी महिलाएं ही खुबसूरत मानी जाती हैं, इतना ही नहीं, वो मोटी होने के लिए यातनाय तक सहती हैं, कहीं शादी साथ जन्मों का बंधन है, कहीं टेंपरेरी शादी का भी चलन है, कहीं कई-कई शादिया जायज हैं, तो कहीं दो शादी भी गएर कानूनी है, कहीं पर लड़के हो लड़की का भाग कर शादी करना वहां की परमपरा है, तो कहीं ऐसा गुनाह कि उन्हें इसके कैमत जान दे कर चुकाने पड़ती है, कहीं बेटी पैदा होने पर खुशी मनाई जाती है, तो कहीं म मान्यताइं कभी-कभी हमारी जिन्दगी और मौत का सवाल बन जाती हैं, मान, अपमान और सम्मान का विशे बन जाती हैं, अलग-अलग जगहों की अलग-अलग मान्यताइं और उन्ही मान्यताओं के अनुसार ही हम इंसान हसते और रोते हैं, अभी कुछ साल पहले की बात है, किसी जन जाती जगा की नहीं हमारे अपने बचपन में चंद्रमा को चंदा मामा कहा गया हमने माल लिया आज चंदा मामा एक उपग्रह है यानि सैटेलाइट आज बच्चों से कहकर देखें कि चंदा मामा है नहीं कह सकते न कुछ साल पहले यूपी के गाओं में चिकन पॉक्स को कोई बिमारी नहीं बलकि बड़ी माता छोटी माता का प्रकोप माना जाता था और दवाना देकर कई तरह के कर्मकान किये जाते थे हैजार टीबी जैसी कई गंभीर बिमारीयों को देविय प्रकोप से जोड कर लोगों ने अपने ना जाने कितने नुकसान कर डाले मुझे आज भी याद है मेरे अपने पडोस की एक ताईजी थी उनकी आँखों में ट्रिकोमा हुआ था वो डॉक्टर के पास नहीं गए कहती थी देवता नाराज हो जाएंगे नतीचा हमेशा के लिए आँखों की रोशनी चली गई आपको याद है आपके बच्पन का वो खास पेड जिसे दिखा कर आपसे कह दिया गया कि उस पर जिन रहता है कभी माना गया होगा उस दोर में जब लोग पढ़े लिखे नहीं थे तो इस तरह के खास पेड़ों को बचाने के लिए कह दिया गया होगा लेकिन आज की जेनरेशन ये सुनकर हसेगी ऐसी बहुत सी निराधार मान्यताएं थी और आज भी है लेकिन आज उसका पता हमें नहीं चल रहा कमाल के बात तो ये है कि जो लोग मानते थे या मानते हैं उन्हें ये नहीं लगता कि ये कोई मानता है उन्हें तो लगता है कि ऐसे ही जीना है वो शायर कशेर है न अपनी हालाद का खुद एहसास नहीं है मुझको मैंने औरों से सुना है कि परिशान हूँ मैं इसी तरह से अलग-अलग स्थानों पर इस धर्दी के रीत रिवाज और परमपराई हम कौन सी मानेंगे और किसे गलत कहेंगे सबके अपने अपने लॉजिक्स हैं किसी विशेश परिस्थिती में किसी हालात या किसी मजबूरी में उपजी कोई धार्णा आदत बन जाती है आ तो अच्छा है लेकिन जब ये दुख दर्द लड़ाई और भेद भाव की वज़ा बन जाती है तो देश समाज और पूरी धर्दी ही दूशित हो जाती है तो गलत मैं सही बस इसी बात पर लोग मरने मारने पर उदारू हो जाते हैं एक सोच बना ली है कि मेरी मान्यता मेर खिरनाएं ये वसूल गलत है या इन्हें मानना गलत है गलत पता क्या है गलत तो वो है जब हम जजमेंटल होकर लड़ने लग जाते हैं कि साहब हम तो सही है और हम ही सही है दूसरा गलत अब जैसे मैं जिस रासती से रोज घर जाती हूं मैं माल लूग कि बस वही एक रास् वो यह मान लें कि बस वही एक रास्ता है वही सही है बाकि तो सब जूट बोल रहे हैं किसीने कहा है कि तु शाहीन है परवाज है काम तेरा तेरी सामनी आसम्हा और भी है इसी रोजों शब में उलजके न रह जा कि तेरी जमीन和 मकाँ और भी है मानने ताएं तो हमारी जिंदगी को आसान बनाने और हालातों से लड़ने के लिए बनाई गई थी अब जब जिंदगी ही मुश्किल बन जाए तो ऐसे में उन सभी चीजों को अपने से दूर कर देना चाहिए जो एक दूसरी को जोडने नहीं तोडने की वचा बने बाबा हर्दियु सिंग्जी महराज ने कहा था कि अपने से वो सब कुछ दूर कर दो जो तुम्हें दूसरों से दूर कर रहा है इसी भाव को लिए आई आगे बढ़ते हैं और सुनते हैं एक गीत जिडोल आने उपकार है तेरा मैंनू खंगोल आने मैंनू खंगोल आने उपकार है तेरा उन तक जिडोल आने उपकार है तेरा अगला दे वो है आचों कई वार ते नू लंगाया अकला दे वो है आचों कई वार ते नू लंगाया तु जवाब सी हर गलगा मैं फिर भी सवाल उठाया फिर भी सवाल उठाया मुक्फिर भी मूड आनी उपकार है तेरा मुक्फिर भी मूड आनी उपकार है तेरा वाइस टिवाइन सुन रहे हैं आप और इस एपिसोड में हम बात कर रहे हैं हमारी मान्यताओं और धार्णाओं के इस पर और रोशनी डालने के लिए इसे और बारिक की से समझने के लिए आज हमारी साथ स्टूडियो में मौजूद है एडुकेट राजकपूर जी राजकपूर जी जहां पंजाब गवन्मेंट में एडिशनल एडुकेट जनरल के रूप में अपनी सिवाई देती हैं तो वहीं सद्गुरु के चर्णों में भी अनेक सिवाओं से चुड़े हुई हैं गुर्मत और भक्ति का भी गहरान भुर रखते हैं राजकपूर जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका वाईज डिवाई में धनेवाज जी धन्रंकार जी धन्रंकार जी राजकपूर जी हमारी मानेताईं धार्णाईं और हमारे वुसूल ये एक बहुत जटिल सब्जेक्ट है मेरे ख्याल से हम आपसे ये जानना चाहते हैं कि ये माननेताइं कैसे बनती हैं और कैसे ये हमारे लिए बंधन का भीद भाव का कारण बन जाती हैं देखे जो माननेताइं हैं वो दीरे दीरे बनती हैं जिस परकार हम अपने परिवार में या अपने समाज में या जिस पर्टिकुलर हम ग्रुप में बिलोंग करते हों उसमें देखते हैं कि ऐसी धारना का परचार हो रहा है उस धारना को हम मानना शुरू कर देते हैं और जब उसको मानना शुरू करते हैं तो हम ऐसा सोचते हैं कि अगर कोई दूसरा इस मानेता को नहीं मानता तो शायद वो ठीक इनसान नहीं है तो उसका असर ये होता है कि जब हम अपनी मानेता को देखते हैं कि किसी दूसरी में उस मानेता का अभाव है या वो उस तरीके से नहीं च दोच्रा तो हम ये सोचते हैं कि यह आदमी तो बिल्कुल गलत है और जिस गृरूप को वह बिलों करता है वह गृूप हभी गलत होगा तो उस मानत है कि चलते चलते हमें एक ऐसा धायरा बना लेते हैं कि उस धारे में हम एक दिना जखड जाते हैं कि दूसरा आदमी जो किसी और धारे में है उसकी जखडन को उतारने के लिए हम तियार हो जाते हैं कि वो हमारी धारना को माने ताकि हम एकदम हर्मोनियस वाज़ें और दोनों ग्रूप एक ग्रूप बन जाएं और हम ये बूल जाते हैं कि जो दूसरा ग्रूप धारना वाला है वो भी अपनी धारना में इतना मजबूत है कि बलकि वो ये चाहता है कि हम उसकी धारना को मान ले लेकिन ऐसा हो नहीं पाता तो ultimate क्या होता है कि वो ये चाहता है कि हमारी धारना को माना जाए हम चाहते हैं कि वो हमारी धारना को माना चाहें लेकिन जब वो नहीं मानते तो एक दूपने जो क्लैश तक जो नोबत आ जाती है वो समाज के लिए बहुत हानी कारक होती है फरक्स सरफ इतना है कि हम उस धारना के बंदिश में इतना फसे हुए हैं कि हम उसे निकल नहीं पा रहे और अगर किसी कारण से निकल पाएंगे तब हमें लगता कि हम कितने नेगटिब सोच के थे कितने नेगटिब महौल हमने क्रियेट किया काश की धारना हमारे में नहीं होती तांकि हम आज जो इस पॉजिटिविटी में हो चुके हैं वो शायद पहले हो गे होते अगर वो धार्ना नहीं होते बिल्कुल खार्नाएं मानेताएं मानना या उन पे चलना गलत बात नहीं है गलत तो यह है कि जब हम उस पर एक टकराव की स्थिती बना ले। राज कपूर जी ये तो एक पहलु हुआ मानेताओं का अगर हम मानिताओं के दूसरे पहलो की बात करें तो कोई ऐसी मानिता या किसी की कही हुई कोई बात कई बार हम मान लेते हैं और बहुत गहराई तक अपनी जिन्दगी मुलतार लेते हैं तो किस तरह से उसका नगार आत्मक परभाव पड़ता है हमारी जिंदगी बाता है देखे जो हमारी सोच होती है वो हमारे बॉड़ी को भी परभावत करती है हम शयद इस बात को महसूस नहीं कर पाते हैं वैसे तो कहते हैं कि a sound mind इनने sound body but actually मेरी ऐसे मानेता है कि a sound body is a product of sound mind और यह सोच कितनी परभावीत करती है हमें मैं आपको एक उधारन देता हूं एक पर क्या हुआ एक कपल किसी रेस्टोरेंट में खाना खाने के अच्छा तो खाना खा लिया खाना खाना के बाद उन्हेंने soft drink मांगे तो वेटर soft drink लेके आ गया तो उन्हेंने soft drink पी ली अरा आपने इनको यह वाला soft drink दे दिया इसमें तो snare था उन्हें सुन लिया अच्छा जैसे नोने सुन लिया उन्हें वोमिटिंग कर दी जैसे उन्हेंने वोमिटिंग कर दी तो उनके बाड़ी भी तोड़ी कम्जोर पढ़ गी इतीन देर में दुसरा बेटरा आ जाता है वोस म मैंनेजर को समझाता है सर नहीं जो सिनेल वाली बोटल दी वहांने फैंक दी थी यह मैंने उसकी जगह रिप्लेस करके रखी थी और जब उन कुपल को यह पता चलता है तो फिर ठीक हो जाते हैं वो अब देखो एक सोच एक धारना के शायद हमने सिनेल वाला ले लिया तो उस इसे ही मैंने एक खबर पढ़ी कहीं किसी कोट में किसी कैदी को सजाए मौत सुनाई गई और ऐसा आदेश में कहा गया कि उसे फासी नहीं बलकि साप के जहर से मौत दी जाएगी तो तैय समय पर उसके शरीर में पीछे से दो पिन चुब होई गई तो उस कैदी के मृत्व ह देखा नहीं मान लिया कि साप से कटाया गया है और उसकी बॉडी ने वो साप का जहर पैदा कर लिया तो हम यह सोच सकते हैं कि मान्यता का असर कहां तक होता है जब उसकी सोच ऐसा मान ले तो जब कुछ श्रीर कितना परवावित हुआ बिलकुल आप सही कहते हो परवावि हमारी जिंदगी में देखने को मिलता है है ना देखे यह जो माननेता पॉजिटीव होती है ना उसके एफेक्ट कितने पॉजिटीव होते हैं मैं एक उधारन देना चाहूंगा जो बात असल में हुई दास एक बार हरदवार की तरफ गया वहाँ पर एक सज्जन ये बात ब ठीक नहीं हो पारे अब और जितने आप ठैरोगे आपका बिल तो बढ़ता जाएगा लेकिन आप ठीक नहीं हो पाओगे तो बेहतर कि आप उनके परिवार को बताए कि आप इसको घर ले जाओ अच्छा वो उसको फिर घर लेके आगे तो क्या हुआ उस दिन शाम को आस्प अब जितने उनको ये कहा भाई साब आप एक काम करो आप चर्णामित का सेवन करो और हमारे साथ सिम्रन करो और मेरी आस्ता है कि आप ठीक हो जाओगे अच्छा द्वाईयां जो खारी हो तो खाते रो उसमें कोई चेंज नहीं लेकिन मेरे साथ आप सुम्रन करो और ये चर द्वाइए तो वही खारे जो पहले भी खारे थे लेकिन ये मानने था उसकी के जब ये मेरा एक मित्र ये कहरा है तो मैं इसको मान के देखता हूँ और उन्हें इसको माना जब उन्हें ने मान लिया तो उनके बाड़ी में अनर्जी आनी शुरू होगी वही द्वाइए जो पहले ले खारे थी अब असर करना शुरू कर दिया और उसके बाद देखो ये बात उन्होंने बाद में संगत में आगे बताई यानि कि इतने ठीक होगी जी हां बिलकुल यहां पर सोचने वाली बात ये है कि उन्होंने जिनको असर हुआ उन्होंने कितनी गहराई तक उस को माना था और उतारा था ना, तो हमेशा जागरुक भी करती है और हमें ही नहीं हमारे समाज को भी पॉजिटिव करती है भिल्कुल राजकापूर जी आप अपना केमती समय निकालकर वाइस डिवाइन में आई और हमारे सुनने वालों से इतनी बेश केमती बाती साजा की इसके लिए आपका बहुत-बहुत आभार, बहुत-बहुत शुक्रिया धन्यकार जी और अब एक गीत तो बनता है ना भगती देविच हूना एता प्यारी जरूरी है आजी प्यारी जरूरी है सब्दे अंदर नूरे रबदा पक्का याद रहे सब्दे पले दी बुलांते हर दम फर्याद रहे हर दम फर्याद रहे कर दे जाना हर इक दा कर दे जाना हर इक दा सतकार जरूरी है सतकार जरूरी है भगती देविच हूना एता प्यारी जरूरी है प्यार जरूरी है जो हमेशा से एक जैसी रही है और हमेशा मानने लायक भी रही है इसलिए समय के सद्गुरु हमें प्रेम पूर्वक जीना सिखाते हैं और हमारा भी फर्जी यही है कि समय बदलने के साथ जब कोई रहनुमा हमें ये बताए, समझाए कि रास्ते और भी है, मन्जिले और भी है, संभावनाए और भी है तो हमें समझ भी जाना चाहिए वरना जिन्दगी को हम नहीं, हमारे वसूल, हमारी धाननाएं और हमारी मान्यताएं जीने लगती है जैसे अभी आपने राजकपूर जी से भी सुना कि किस तरह से इन मान्यताओं का असर हम पर होता है और ये हमारी जिंदगी में अपनी जड़ें जमा लेती है हम भोल जाते हैं कि सच्चाई तो दरसल कुछ और ही है अभी चंद रोज पहले सद्गुरु मादा जी ने अपने परवचनों में उस बच्चे का उदाहरण दिया जो ये मान लेता है कि उसके पेट में चुहा चला गया है और फिर उसके साइड इफेक्ट भी होते हैं जी हां दर्द होता है और जब उसकी मा सुभा उसे नकली चुहा दिखा कर कहती है कि चुहा अब पेट से निकल गया तब उसे आराम मिलता है इसी तरह बहुत सारी बेफुजूल की धर्णाएं चुहा बनकर हमारे दिमाग में चली गई है और कमाल की बात तो ये है कि हमें पता ही नहीं चल रहा मुश्किल तो तब होती है जब इन धार्णाओं में पढ़कर हम अपनी पहचान तक भूल जाते हैं नबे के दर्शक में दूर दर्शन पर आने वाले सीरियल जंगल बुका वो बच्चा मोंगली याद है ना जो जंगल में रहे कर भूल गया था कि वो एक इनसान है अभी हाल ही में एक कॉमेडी सीरियल में देख रही थी कि कुछ लड़कों को किसी ने कहा कि तुम मेरे पालतू पशू हो और वो कई दिनों से फिर उसी तरह की हरकतें कर रहे थे एक दिन जब वो मालिक घर पर नहीं था तो उसमें से कहने लगा कि काश हम इस बंधन से आजाद हो सकते तभी अचानक उनमें से एक को खयाल आया कि हम तो पशू है ही ने हमारे गले में पट्टा जरूर बंधा है लेकिन हाथ तो आजाद है हम इसे खोल सकते हैं बच्चों के एक कार्टून सीरियल में दिखाया जा रहा था कि एक बच्चा कुछ बंदरों से गिर जाता है साथ में उसका पेट डॉग है बच्चा बंदरों से डरा हुआ है और उसका वो डॉग भी डर से काप रहा है फिर बच्चा डॉगी से कहता है अरे तुम क्यों डर रहे हो डॉगी से तो बंदर डरते हैं यानि वो डॉगी उस बच्चे के साथ रहते रहते ये भूल गया था कि मैं दरसल कौन हूँ। इसी तरह बहुत सारी छोटी बड़ी मान्यताओं के बंधन हम भी अपने इर्दगिर्द लपेटते जा रहे हैं। हम क्या देखते हैं, क्या सुनते हैं, क्या पसंद करते हैं, इन सब का असर होता है हमारी जिंदगी पर, हमारी हालातों पर। कई बार वाटसेप या किसी और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आने वाला मैसेज भी हमारी मान्यता बन जाता है। और जहां हम उसे मानने लगते हैं, वहीं हम बिना सोचे समझे परखे उसे आगे फारवर्ड भी कर देते हैं। पिछले दिनों वाटसेप पर एक मैसेज देखा, आपके पास भी आया होगा। लिखा था, इनसान खुद की नजर में सही होना चाहिए। कमाल है, आप ऐसा मानते हैं, हो सकता है, मानते होंगे, लिकिन मैं नहीं मानती, ये सही नहीं है, हर इंसान अपनी नजर में सही ही होता है, फिर वो चाहे कोई कानून को तोड़ने वाला ही क्यों नहों, जी हां, कौन अपनी नजरों में गलत होता है भला, वो जो गलत कर रह वो भी खुद को सही ही मानता है लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो सही है अपनी नजरों में सही होने का पैमाना क्या है सबका अपनी अपनी नजरों का अलग अलग पैमाना है कोई किसी बात को सही मानता है तो कोई दूसरा उसे गलत है की ने मेरा अपना मानना है कि हमें अप गलत ना हो जाए, माना कि हम सभी की नजरों में अच्छे नहीं हो सकते, लेकिन जो हमारे सद्गुरु हमें बताते हैं, उस पर तो हमें चलने की कोशिश करनी चाहिए ना, इसी संकल्प के साथ आये जूडते हैं आदर निये आवनेश दुगल जी के अनुभव से. If you obsess over whether you are making the right decision, you are basically assuming that the universe will reward you for one thing and punish you for another. The universe has no fixed agenda. Once you make any decision, it works around it. There is no right or wrong, only a series of possibilities that shift with each thought, feeling and action that you experience. यह पंक्तियां जब मैंने पढ़ी, मैं सोच में पढ़ गया कि कहीं ऐसा हमारी जिंदगी में तो नहीं होता, हम भी कभी जिंदगी में ऐसे मोड पर खड़े होते हैं, जहां दो रास्ते होते हैं और कोई एक रास्ता चुनना एक उल्जहन सी लगती है, मन में एक डर आता है कि कहीं मैं वो रास्ता न चुनलू कि मुझे बाद में पच्टावा हो अब जैसे गूगल मैप्स को ही ले लीजिए किसी जगा पर पहुँचने के लिए जब हम directions को follow करते हैं और अगर गलती से कोई turn मिस हो जाए तो वो अपने आप directions को reroute करके हमें मन्जिल तक पहुँचा देता है इसी तरह जब हम खुद को निरंकार के भरोसे छोड़ देते हैं तो यह हमारे लिए एक नया रास्ता बना देता है रास्ता कौन सा चुना क्या फैसला किया इस सारे प्रोसेस में यह समझना बहुत जरूरी है कि एक decision, fresh opportunities यह कहें कि बहुत सारे नए आयाम भी खोलता है और साथ ही I would like to state that it has to be an informed decision making process परमात्मा की दी हुई बुद्धी और चितनता का इस्तिमाल करना बहुत जरूरी है और इसका एक और पहलू भी है बहुत बार हमें अपने comfort zone से बाहर निकल कर भी जिन्दगी को और बहतर बनाने के लिए कुछ नया try करना या explore करना बहुत जरूरी है जैसे एक पंची अपने गोंसले में सुरक्षित तो है पर इसका अर्थ ये नहीं कि वो कभी उड़े ही ना उसे परमात्मा ने दो पंख और खुला आस्मा उची उड़ान भरने के लिए ही दिया है ठीक ऐसे ही इस असीमित परमात्मा में भी ना जाने कितनी असीमित संभावने हमारा इंतजार कर रही है तो trust the process and let life unfold क्योंकि सितारों से आगे जहां और भी है ऐ बक्षन हारे सबनु सुख दी दात बक्ष दे सब हस देवस दे रैन ऐसे हालात बक्ष दे सब हस देवस दे रैन ऐसे हालात बक्ष दे सब्सक्राइब दे सब्सक्राइब दे रैसे हालात बक्ष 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 दे माने ताओ काही एक और पहलू आए सुनते हैं सविता जी के अनुभव में ये जिन्दगी जो बहुत कमाल की है इसका हर पल, हर रोज अपने साथ कितने सारे नए अफसर, नए मौके, कई सीख, कई महसूसियत और धेर सारे अनुभव लेकर आता है फिर चाहे वो किसी परिस्थिती के रूप में हो, कोई इनसान हो, कोई घटना हो, कि सुन्दर प्रकृती हो किसी किताब में लिखी कुछ पंगतिया हो, इनस्टा की कोई पोस्ट हो, या आजकल बहुत प्रचलित OTT प्लैटफॉर्म का कोई प्रोग्रेम हो हमें कुछ न कुछ सिखाता जरूर है, जो हमारे सबकॉंशियस माइंड में स्टोर होता जाता है और उनमें से कई चीजों का तो बहुत बार हमारे दिल और दिमाग पर इतना स्ट्रॉंग इंपेक्ट पड़ता है कि कई-कई दिन हम उनहीं चीजों के बारे में सोचते रह जाते हैं, डूब जाते हैं जैसे एक मूवी जो मैंने हाल ही में देखी, जिसमें जो मुख्य किरदार है, वो अपने किसी पास्ट्रॉमा के कारण एक ऐसे रेर मेंटल डिसॉर्डर से जूच रहा है जिसमें इनसान का दिमाग कई-कई बार अपनी रियल आइडेंटिटी से डिसकनेक्ट हो जाता है और कोई अलग ही imaginary identity को अपना लेता है, है ना, strange और वो imaginary identity ही उस दौरान उस व्यक्ति के behavior को control करती है I know, it might sound strange, बट उस मूवी में ऐसा ही दिखाया गया कि उस identity के different genders हो सकते है, different interests, likes, dislikes और different ways of interaction भी हो सकते है A complete different personality तो उस किरदार पर भी ऐसे ही कई alternate personalities हावी होती रहती कभी fashion designer की तरह वो dresses के designs draw करता, जो कि वो नहीं है तो कभी एक kushal dancer की तरह dance करता, वो भी वो नहीं है कभी वो महिलाओं के कपड़े पहन kitchen में cooking करता, तो कभी खुद को 9 साल का बच्चा समझ बच्चों जैसी हरकतें करता कभी teenager तो कभी एक इतिहास कार बनकर historical events के facts बताता और हैरान कर देने वाली बात ये कि उसी एक इनसान का हर personality बदलने के साथ ही बात करने का लहजा, उसके हाव भाव, काम करने का धंग, यहां तक की body language भी बदल जाती An individual with multiple personalities could change his body chemistry with his thoughts और दुख की बात, बहुत कम ही वो अपनी real identity में रह पाता और एक दिन उसके दिमाग ने अपनी सबसे ताकतवर personality को खुद परहावी कर लिया जो एक beast की है, जो कभी भी खुद को या किसी और को नुकसान पहुचा सकती है कहानी बहुत लंबी है और समय कम Movie का end जो भी हुआ, वो तो एक film थी जिसमें हम जानते हैं, थोड़ा सच और थोड़ा कालपनिक भी होता है पर वो film एक बहुत बड़ा संदेश मेरे लिए छोड़ गई मैं कई दिनों तक उस बारे में सोचती रही, आज भी सोचती हूँ कि film का वो कालपनिक पात्र तो अपनी बीमारी से लाचार था पर यहां, रियल लाइफ में, एक पूरी तरह स्वस्त इंसान भी तो हर रोज कितनी अलग-अलग personalities में जिन्दगी जीता है दिमाग पूरी तरह दुरुस्त होते हुए भी कहीं कोई अपने को जाती, रंग, नसल, रहन सहन के ढंग या bank balance के आधार पर superior मान लेता है और दूसरे को नीचा सबके एक जैसे दो हाथ, दो पैर, दो आखे, दो कान, एक नाक लहू का एक जैसा रंग होने पर भी ये खोखली और जूटी पहचाने बुन कर उनमें जीते हुए दुखी रहता भी है और दुखी करता भी है अब उसी इंसान पर जब कभी क्रोध वाला रूप हावी होता है तो सडक पर जानवर की तरह लड़ता दिखाई देता है, जो वो नहीं है कभी जूटे एहंकार वाली आइडेंटिटी को ओड़ कर दूसरों को अपमानित करता है छोटी सी बात पर भी अगर उसके एहंकार को ठेस लग जाए तो मासूमों पर जुल्म करने से भी बाज नहीं आता कभी जब लालच वाली परसनेलिटी हावी होती है तो बड़े आराम से अपनों को भी धोखा देने में गुरेज नहीं करता कभी मोह का नाम लेकर इतना संकीन हो जाता है कि जिसमें मोह है जिससे प्यार है उसका ही जीना मुश्किल कर देता है कमाल है ना यहां भी तो एक ही बाड़ी में कितनी सारी आइडेंटिटीज रहती है जो अपने रियल से बिलकुल अलग है अपने ही विकृत दिमाग की उपज है देखने वाले दंग रह जाते हैं क्या है उठते हैं क्या ये वही इंसान है जिसे हम जानते थे या क्या ये इंसान है इन डिफरेंट परसनेलिटीज में जीने वाला इंसान काश कभी ये भी समझ पाए कि अपनी असली आइडेंटिटी में ना रहना एक disorder है, बीमारी है, अगर अच्छा भला इंसान खुद को कोई धार्मिक या राजनीतिक पद, कोई सरनेम, कोई कुरसी, कोई डिगरी, कोई खिताब, कोई रिष्टा, सिर्फ मान लेने से ही बीस्ट तक बन सकता है, तो जरा सोचें, अगर कोई असल में, जो वो है, जो उसे परमात्मा ने बना कर दुनिया में भेजा है, उस पहचान में जिये, तो वो क्या बन सकता है, ये दिमागना बहुत पावरफुल है, इसका कुछ मान लेना, जिन्दगी को सार्थक भी कर सकता है, और खुद के ही पतन का कारण भी बन सकता है, अपने असली अस्तित्व को पहले जान कर, फिर मान लेना, उसमें स्थित हो जाना, और सामने वाले में भी उसके असली अस्तित्व को ही देखना, दुनिया की सबसे बड़ी ताकत है, फिर ऐसा इंसान, heaven, wonder, magic, देवता, फरिष्टा, यहां तक की प पोटेंशल सब में है, बस चूस करना है कि हम इस धरा के लिए वर्दान बने या अभी शाप, क्योंकि जो संदेश उस मुवी से मुझे मिला, वो बिल्कुल सही है, कि we are what we believe we are. तुँ ऐ मालिक खला मादा, केंज समझा मैं रमजा, हो तेरी समझा की रमजा जिन्दगी मेरी, ए साहादी लड़ी, तेरी में हरिबानी है लू लू मेरा, कर्ज है तेरी निगे बानी है पल पल छिन छिन सिस चुका के, तेरा शुकर यदा मैं करदारा रह्म करी मेरे तेसा हिवा, मैं ना समझा, ओ ना दा ना समझा तु ए मालिक खला मादा, केंज समझा मैं रमजा हो तेरी समझा की रमजा ये गीत, ये संगीत, ये खुबसूरत धर्ती, ये खुला आसमान मिला है हमें जीने के लिए, लेकिन हम अपने चारों और मान्यताओं की, धार्णाओं की, वसूलों की ना जाने कितने दीवारें, कितने दाइरें बना लेते हैं और पता है, कमाल की बात क्या है, ये दाइरें, ये दीवारें हमें दीखती नहीं हैं, बस उसके अच्छे और बुरे परिणाम दीखते हैं, ये दीवारें, दीवारें और ये दाइरें दाइरें ही बने रहें, तब भी ज्यादा मुश्किल नहीं, ये तो कभी-कभी बंद लड़ाई जगडा या युद्ध होता है ना उसके पीछे कोई ना कोई धार्णा कोई ना कोई मान्यता आपको जरूर मिलेगी यह जो परमात्मा निरंखार की बनाई दुनिया है ना यह बहुत जादुई है ना तो यहां किसी एक सवाल का कोई एक जवाब होता है और ना ही एक जीने का धंग अब जैसे कोई किसी लक्ष पर पहुंच कर यह सोचे कि जी इससे आगे तो कोई पहुंची नहीं सकता तो यह खलत है कुछ टाइम बाद उससे भी आगे कोई पहुंची जाता है आप देखते हैं कि कोई फिल्म रिलीज होती है एक रिकॉर्ड बनाती है या फिर क्रिकेट या किसी और खेल को ही ले लीजे पहले कोई एक रिकॉर्ड बनाता है फिर आगे चलकर कोई उस रिकॉर्ड को तोड़ दीता है फिर कुछ समय बाद कोई और आकर उस रिकॉर्ड को भी तोड़ दीता है यानि यहां कुछ भी नामुम्किन नहीं बस इसके लिए हमें flexible होने की जरूरत है कि कोई भी मान्यता या धार्णा कभी भी तूट सकती है और हमें उसे तोड़ने के लिए तयार रहना चाहिए। लेकिन होता क्या है कि जब कोई हमारी बनी-बनाई मान्यताओं को तोड़ता है तो हम उसकी जान के दुश्मन बन जाते हैं। लगाती है तो उनकी इस खोच को उनके इस सत्य को वहा के लोगों ने अपने मान्यताओं का अपमान माना। उन पर नास्तिक्ता और पाघंड के आरोप लगाए गए। उन पर मुकदमा चला और उन्हें जेल में डाल दिया गया। गैलेलियों ने लोगों की बनी बनाई मान्यताओं का खंडन किया था, जिसे लोग परदाश्त नहीं कर पाए। इतिहास गवा है कि जिसने भी हमारी बनाई हुई मान्यताओं को तोड़ने की कोशिश की है, उसे हमने बक्षा नहीं। अब वो चाहे जीसस रहे हो, मनसूर रहे हो, सुकरात या इसी तरह के और भी पीरो मर्शल। दरहसल हमारे गफलत के नीदे हमें बहुत प्यारी हैं और हम इससे जागना नहीं चाहते। जागने पर याद आया कि कुछ दिन पहले एक न्यूस पढ़ी, उसमें एक हॉस्पिटल के नर्स रात में मरीजों की वज़ा से सो नहीं पा रही थी, तो उसने पता है क्या किया, उसने उन सब मरीजों को नीद की ओवर्डोस दे दी, जिससे वे फिर कभी जाग ही नहीं प जालेंगे ना अपने आप को इनसे अगर बचाओगे आदमी को क्या हुआ, सन का उजला मन को क्यों मैरा हुआ, सन का उजला मन को क्यों मैरा हुआ, राम जाने, राम जाने ऐसी हालत हो गई इंसान की ऐसी हालत हो गई इंसान की ऐसी हालत हो गई इंसान की जैसे हो जैसे हो पानी कही ठहरा हुआ जैसे हो पानी कही ठहरा हुआ तन का उजला मन का क्यों मैरा हुआ तन का उजला मन का क्यों मैरा हुआ राम जाने राम जाने राम जाने राम जाने और अब आरी है पल्स ओव विस्टम की सुनते हैं आदर ने राजियू बत्राजी से एक कहाने अपनी सोच से जैसा भाव हम अपने मन में बढ़ा लेते हैं वही हमारी माननेता बन जाती है अब किसी व्यक्ति या स्थिती के बारे में जैसी हमारी माननेता होती है उसी से हमारा एकॉर्डिंग्ली ब्यावार निर्धारित होता है उधारण से इस बात को समझते हैं, जैसे कि मान लीजिए किसी व्यक्ति के प्रती हमारी धारणा या मानेता अच्छी नहीं है, तो उस व्यक्ति से या तो हम दूरी बना लेते हैं या उसे हम अपना दुश्मन तक मान लेते हैं, इसी तरह किसी काम के प्रती हम शुरू से ही नकारात्मक रवया अपनाएंगे तो उस काम को पूरा करने में सिर्फ और सिर्फ दिक्कत ही आएगी वहीं दूसरी योर यदि किसी काम के प्रती प्रारम से ही हमारे मन में ये विश्वासों कि ये काम करना मुश्किल नहीं तो यकीनन उस काम को हम अपने मन की धार्णा यानि मान्यता के बूते पर आसानी से कर पाते हैं कहने का सार ये है कि हमारे द्वारा बनाई मान्यताई hyster हमारे भावी कारेक्रमों को संचालित करती है इसी भावोत की रहते कहीं पड़ी एक कहानी मुझे यात हो आए किसी समय एक राज्य के राजा को सूचना मिली कि उसका एक शत्रुदेश बहुत बड़ी सैने दल के साथ उस पर आकर्मन करने को तैयार है ये सूचना मिलते ही उस राजा ने फौरण अपने सेना पती और पूरे मंत्री मंडल की एक बैठक बलाई शत्रुदेश का राजा बहुत ही शक्तिशाली था इस बात से राजा बहुत चंतित था लेकिन राजा से ज़दा उसका सेना पती ज़दा डरा हुआ था क्योंकि सेना पती शत्रु राजा के सेनेबल और शस्त्र भंडार की ताकत को अच्छी तरह जानता था और वो जानता था कि यदि युद हुआ तो हमारी हार निश्यत है और ऐसा माना गया ये युद लड़ना तो आत्म हत्या करने के समान है तभी उस राजे के एक संथ राजा से मिलने आए उन्होंने राजा से बिंती की कि यदि राजन अनुमती दें तो वे सेना पती की रूप में सेना को साथ लेकर वो संथ युद लड़ने जा सकते हैं राजा को ये सुनकर बहुत अचंबा हुआ कि एक संथ जिसने कभी तीर तलवार को हाथ नहीं लगाया हो वो युद भूमी में आखिर कैसे लड़ सकता है लेकिन राजा के पास को चारा भी तो नहीं था सो राजा ने उस संथ को अनुमती दे दे सेना के काफिले के साथ युद भूमी की और बढ़ते संथ एक मंदिर के सामें रुके उन्होंने अपने सैनिकों से कहा कि क्यो ना मंदिर में जाकर भगवान का आशीरवाद लिया जाए मंदिर पहुँचकर संथ ने कहा अब क्यो ना भगवान की मर्जी भी जान ली जाए कि हमारी हार होगी या जीत इस पर किसी ने पूछा कि ईश्वर की मर्जी क्या है इसका हमें कैसे पता चलेगा इस पर उस संथ ने हवा में एक सिक्का उचालते हुए कहा कि अगर चित आया तो जीत और अगर पट आया तो हार यही इश्वर की मर्जी है अब सब सांस रोके हुए उस सिक्के को देख रहे थे और जब सिक्का चित गिरा तो सभी सैनिकों में खुशी की लहरा गई संथ ने कहा कि अब हमारी जीत पक्की है यही इश्वर की मर्जी है यह देखकर पूरी सेना मानो जोश से भड़ चुकी थी और विजई भाव के विश्वास को मन में धारण करते हुए रण भूमी की और प्रचंड वेक से आगे बढ़ती है और आखिरकार उनकी ही जीत होती है विजई प्राप्त करने के भश्चाद जब भे फिर से उसी मंदिर के पास से गुजरे तो संत वहां रुके और बोले कि क्यों ना परमात्मा का आभार व्यक्त कर लिया जाए सैनी खुश थे और उनका मानना था कि ईश्वर की मर्जी नहीं उन्हें जीत हासिल करवाई थी इस पर संत ने कहा कि नहीं ये जीत आप ही के बुलंद होसलों का नतीजा है ये कहते हुए संत ने वुसिक का सभी सैनीकों को दिखाया जिसके दोनों तरफ चित का ही चिन था सो कहने का भाव ये है कि जीत या हार को लेकर किसी भी काम की सफलता या असफलता को लेकर जब हमारी सोच हमारी मन्यता बदलती है तो उसका परिणाम भी बदलता है सुमान्यता और मन की अफधारणा से ही हमें मिलने वाला परिणाम निर्मित होता है दुनिया सवर ही जाणी खुद मुँ सवार लए सत्वुर्द सोच लेके सोचान शिंगार ले एक बात कहूं जिन्दगी रोज नहीं है जी हाँ हम जब से अपने मान्यताएं ढूर रही है तब से दुनिया बहुत बदल चुकी है अभी वोईस डिवाइन के पिछले एपिसोड में आपने अतुल जी और कमल जी से टेकनोलोजी के बारे में कितना कुछ सुना दुनिया कहां से कहां पहुँच रही है जिन्दगी रोज नए मौके नई संभावना ही लेकर आ रही है किसी शायर ने क्या खूब लिखा है अपना जमाना आप बनाते हैं एहले दिल हम वो नहीं कि जिनको जमाना बना गया आज की बदली हुई परिस्थेती और जिन्दगी कुछ और चाहती है और हम जीए किसी और तरह से जाते हैं अब जैसे सर्दी के मौसम में हम सर्दी के कपड़े पहनते हैं और जब मौसम बदल जाए गर्मी आ जाए तो भी हम सर्दी के ही कपड़ों से खुद को कवर किये रहीं तो क्या हमें चैना आएगा होना तो ये चाहिए कि जब मौसम बदल जाए परिष्थितियां बदल जाए तो ओड़ी हुई मान्यताओं को भी त्याग देना चाहिए एक और बात हार हो जाती है जब मान लिया जाता है जीत होती है जब ठान लिया जाता है जी हाँ जिस तरह से धर्ती में जब कोई बीज डाला जाता है न तो ये धर्ती हवाएं घटाएं सूरज की किरने ये पूरी की पूरी प्रकरती ये पूरी की पूरी की पूरी कायनात उसे नरिश करती है उसे पोशित करती है इसे प्रकार जब हम किसी positive या negative thought का बीच अपने दिल या दिमाग में डालते हैं, तो उसे भी बढ़ाने और पोशित करने में भी पूरी की पूरी प्रकरती लग जाती है। इसलिए भी बहुत सोच समझ कर किसी धार्णा या मानिता के बीच वोईं। एक बात ओर, अगर हमारी जड़ों में ये उदर जाती है न, तो फिर इसे तोड़ पाना बहुत मुश्किल होता है। क्योंकि कोई चीज जितनी सुक्ष्म होती है न, उसे अपने से दूर कर पाना उतना ही मुश्किल होता है। अब जैसे कोई चाको किसी के हाथ में है, तो हम उससे वो चाकू नीचे रखवा सकते हैं और वो रख सकता है लेकिन अगर उस चाकू से किसी को मारने का खयाल उसके दिल में है तो उसके दिल से वो खयाल छीनना उस चाकू को छीनने जितना असान नहीं है लेकिन हाँ इतना मुश्किल भी नहीं है कि छोड़ा ना जा सके महाभारत में एक प्रसंग आता है जब युद्ध के मैदान में भगवान कृष्ण रत का बहिया उठा कर भीश्म को मारने दोड़ते हैं तो अरजुन कहते हैं केशव आपने प्रण लिया था कि आप कोई श्रस्त्र नहीं उठाएंगे तो यहाँ पर कृष्ण कहते हैं कि मैं आत्याचार और अधर्म के विरुद्ध किसी भी प्रतिग्या को तोड़ने के लिए तयार हूँ यहाँ पर कृष्ण भीश्म को एक सीख दे रही है कि अगर वो समय पर अपना प्रण तोड़ देते तो यह महाभारत का युद्धना होता इंसान को हालात की अनुसार सही निर्नाई लेना चाहिए ना कि भावावेश में कोई वसूल या धार्ना बनाकर अपनी और दूसरों की जिन्दगी मुश्किल में डालने चाहिए और अगर मानना ही है तो ऐसी धार्नाओ को मानना चाहिए जो हमारी जिन्दगी को सार्थक्ता की ओर ले चाहे जिसे शबरी ने अपने गुरु के कहने पर यह मान लिया कि भगवान राम आएंगे तो भगवान राम को आना ही पड़ा जब जामवंत ने हनुमान से कहा कि तुम समंदर लांग सकते हो उन्होंने मान लिया और समंदर लांग गए मेरा भाई को उनकी माने कहा कृष्ण तुमारे पती है और उन्होंने मान लिया यो तो हुई आध्यात्मिक्ता की बात अगर दुनियावी तौर पर भी दीखा जाए तो पाबलो पिकासो की मा ने कहा अगर तुम एक चितरकार बनोगे तो एक दिन पूरी दुनिया तुम्हारा नाम जानेगी उन्होंने मा की बात मान ली परिनाम आपके सामने है थौमस एलवा एडीसन की मा ने टीजर के क्लास से निकाले जाने पर भी कहा कि मेरा बेटा जेनियस है एडीसन ने मान लिया और आज सब जानते हैं बल्व के आविशकारत को अनेक रूप अनेक पहलू है मान्यताओं के धार्णाओं के तो ऐसे ही मान्यताओं के कई और पहलू से हमें जोड़ रहे हैं ये प्यारी-प्यारी का लाखार आए सुने रंगमंद से ये भगवाल मेरा सिर पटा जा रहा है ये इतनी गर्मी में भी कोल्ड वा भावेश चाई पीते हैं आरे आये आये भाईया कैसे हो बलू भाईया चाए बोल के क्या था तयार है आप बोले थे हम लगा दिये लीजिये अधार का माट है भाईया रहां क्या हुआ ऐसे चाए पी गए मतलब ऐसे सुर्ण बलू भीया फिलाल चाय का नहीं नाक का बना हुआ है सुर्ण नाक का सुर्ण हाँ जुकाम में तो यह होता है कानू से तो नहीं होता ना सुर्ण अब भाया कोई दवाई लीका दवाई का तो हुआ हुआ है का हुआ है गजू एक किटनी बार बोले तुमको संभाल के चलो गिर गए ना हमारे काच वाला मर्तबान तोड़ दिया एक तो टाइम से नहीं आते उपर से बैट के टिक टाक मनाते हो फिर काम पर द्यान नहीं देते विक्षान करा दिया रहा है यह बगवार अब आपेश भाईया तुम बताओ का कह रहे थे कुछ नहीं आप देखो उसे लगी तो नहीं अरे आप का कर दिया ए गोपी ए गोपी तेल गिरवा दिया सारा अरे बोले ते तुमको तेल गराम है तुम सुने नहीं का नुचान में नुचान हो रहा है अला हमारा फोन दो जल्दी से पूरा तेल दुबाना मंगवाना पड़ेगा इधर दो फोन अब यहां कोई नहीं हो जाता है आप कोई वाट अब इतनी शांती चलो अब किसी के चलाने के वाज निया अरे बल्लू भीया आपको क्या हुआ नीचे क्या बैटे हो पैसे भेज रहे थे तेल वाले को हजार रुपिया देना था तो एक जीरो ज़्यादा लगा दिया आये पैसे बेरे जैक वाईया एक मिनटे कोना यह तो हम कहते हैं जीक का प्रकॉप है यह अब सगुन है क्या क्या कि आइए आ गया माफ करना दवाई बोचाए तुम्मारी चीख करा नुकसान हुए जा रहा है। जब जब चीखते हो तब तक नुकसान होता है कहां कहां सुनाय सबीवें इसा होता है कैने क्ली अाहनेщब था भाईया माल लो हमारी बात माल लो हां हां होता होगा वाउ यह मैडम आब आ रही है यू नो आम नोट वेल ओके पता है कब से बेट करो यहां पर हां हां सौरी पढ़ना मैं रुक गई थी पीछे तुमारी बाते सुन रही थी छी का प्रकोप अरे कहाई आश् रह dites है ऐसा होता है भया हम कहरे आप जाए अब दभा ले लिजेये जाए अरे ऐसे कैसे ओहो चलते है ना अगर बोल रहे हैं तो क्या पता ऐसा ही होता हो हाँ और आप सुनके मान लो फिर आगे दस लोगों को और बता देना वो आगे सो को बता देंगे और चलो जी मार्किट में अंधविश्वास तैयार और उपर से बातों का नमक स्वाध अनुसा वाँ चीक की पूरी खिचड़ी बना दिया आपने तो तो और क्या इशाना ये भी तो हो सकते है ना लापरवाई हो सब ऐसे अंधविश्वास मानते जाएंगे और फिर एक नई मान्यता बन जाएगे चोड़ ना होता होगा वैसे भी इतनी देर के बाद हसी हूँ वरना मेरे साथ तो सब कुछ गलती होता है चाहे काम को ले लो पढ़ाई को ले लो या फिर घर की बाते सब उल्टा ही होता है मेरे साथ तो और क्या करें जो बाते इतने टाइम से सोसाइटी में चल रही है मानी जा रही है है फैमिली ऐसा कर रही है बड़े ऐसा कर रहे है बचपन से देख रहे है और इसलिए तुम पूच भी नहीं सकते कि हम ऐसा क्यों करते हैं क्यों follow करते हैं अब इतने टाइम से सब कर रहे हैं तो होता होगा ना कुछ ना कुछ बस चलने दो वही तो हर बात पर कह दो कि चलने दो और हमारे behaviors, thoughts सब ऐसे ही हो जाते हैं शाना आदत पड़ जाती है जैसे अब आपने यह सोच लिया सब गलती होत है तो बस अच्छा उन्हें की उमीद ही छोड़ दी तो क्या करें ना माने लोगों की बाते बात मानने की नहीं बात समझने की है मतलब मैंना एक बार ऐसे ही किसी रिलेटिव के घर गया तो वहां पर मैंने अपने नाखून काट लिए तो मेरी चाची मुझे बोलने लग ग पास तो उन्हों दीन मुझे बहुत प्यारा सा किस्सा सुनाया पुतर क्या हो गया ओ तू बैट इन ओ बेटे मैं ना तुझे एक बात बताता हूं हमारा ना पुराना गाउं होता था ओ वहां पर क्या हुआ कि एक बार्शादी हो रही थी एक बिल्ली का बच्चा आ गया ओ वह बिल्ली का जो बच्चा था कदे पैरा थले कदे कुर्सी थले पुतर उसको फड़के बड़ों ने एक टोकरी के अंदर डाल दिया अब वह डालने के बाद जो था कि निकाल देंगे उसको चादी हो जाए अच्छे से वह एक बच्ची ने उसको देख लिया अब का व्या हुआ शादी हुई तो स्पेशली पुतर एक बिल्ली का बच्चा मंगवाया गया और टोकरी के नीचे रखवाया गया क्यों दादा जी ऐसा क्यों पुतर पूछा नहीं न कभी बस मान लिया कि शायद ऐसा करने से शुब होता हो पुतर शुब शुब है क्या इसलि और जब जो हुआ होगा उसका कारण रहा होगा और हम अकसर सुनी सुनाई बाते मान के उम्रे बिता देते हैं जी अब नाखुन है रहा होगा उस टाइम विजली नहीं होगे कटर नहीं होगे तो किसी धातू से हाथ गलत ना कड़ जाए इसलिए बोला होगा इसलिए पुत्तर मैं फिर कहता, बात मानने से पहले जाननी जरूरी होती है तेरे दादा जी ने तो सही बताया, I mean मैं सोच में पढ़ गई Good for you, at least अब ये छीक का प्रकूप तेरे उपर नहीं आएगा हाँ, औरना मुझे भी बार बार I think complaint कर देना बंद कर देना चाहिए इतना घुटन सा फील हो रहा था, मतलब डर सा बना लिया था मैंने अपने अंदर अच्छा अच्छा सोचो, reason दो खुद को भी और उन्हें समझो, ये सब बहुत जरूरी है लाइफ में कि हम जो भी करें उससे सिर्फ मान कर नहीं, जान कर करें सही का ओ गॉड क्या हुआ चीका प्रकोप, मुझे तो भूख लग रही है, अब कुछ खाना पड़ेगा चल चल, नो टंकी कहीं सूफी फकेर रूमी ने कहा कि आप उड़ने के लिए पैदा हुए हैं, जीवन भर रेंगना क्यों चाहते हैं बहुत सारी संभावनाएं हैं हमारी पास, परमात्मा होने के लिए पैदा हुए हैं हम किसी प्रकार के मान्यताओं, धार्नाओं, उसूलों या जित के लिए ये जिन्दगी बहुत छोटी है बाबाजी ने बार-बार कहा कि एक उम्र भी कम है महबबत के लिए तो चलो इस उम्र को बिदाया नहीं, जिया जाए शैलेंद्र के शब्दों में कहूँ तो तू जिन्दा है तो जिन्दगी की जीत में यकीन कर अगर कहीं है स्वर्ग, तो उतार ला जमेन पर हमारे कारवां का मन्जिलों को इंतजार है ये आधियों, ये बिजलियों की पीठ पर सवार है जिधर पड़ेंगी ये कदम, बनेगी एक नई डगर तू जिन्दा है तो जिन्दगी की जीत में यकेन कर इसी संकल्प के साथ आईए दिवी गुणों की ओर चले असीम अनंत की ओर चले जहां जूटी और खोकली मान्यताई ना हूँ जहां प्रेम का, मिलवर्तन का, शद्धा भक्ती का खुला आसमान हो हम अपने मुर्षद की वो मान्यताई अपनाए जो नफरत की नहीं प्रेम की वज़ा बने तोडने की नहीं जोडने की वज़ा बने एक दूसरे को गिराने की नहीं उठाने की वज़ा बने किसी के दुख दर्द की नहीं खुशियों की वज़ा बने आये मिलकर निरंकार सद्गुरू के चड़ों में ये गुशारिश करें कि आप हमें वो समझ भक्षें कि हम मान पाएं कि इस समस्त कायनात में इस निरंकार परमात्मा के सिवा कुछ भी महत्व पूर्ण नहीं इसे प्रार्थना के साथ जुड़ते हैं सद्गुरू संदेश से और इजासत दीजे कुसम को नमस्कार धन्यरंकार कैसे भ्रमों की भी बात अगर करी जाए तो ये भ्रम ज्याम तो सारे भ्रम तोड़ता है एक संसार में हम तो पलपल में भ्रम बना लेते हैं कोई पुराने समय में अगर कोई चीज उस समय वैलिड हो उस समय वो चीज उस तरह हो उस चीज का पर आज अगर कोई माइने नहीं और उसको फिर भी करते जाना तो ये तो कहीं की समझदारी नहीं होगी जैसे अगर आज बिजली आ गई है घरों में तो आज तो हमें एक स्विच जलाना है, हमारे पंखे भी चलेंगे, हमारी लाइट भी चलेगी, पर पहले का समय जब इलेक्ट्रिसिटी ही नहीं थी, तो वहीं एक मशालों का, एक दियों का, एक उस तरहां लाल्टे नितियादी के एक उजाला इस रूप में, पर आज अगर घर में लाइट है, तो भी हम कहें, नहीं वो पुरातन समय का ही ठीक है, एक होते हुए भी प्रियोग ना करें, तो वो तो समझदारी नहीं है, उसी तरहां कितने ही ऐसी चीज़े होती हैं, जो सिरफ हम इसलिए करते चले जा रहे हैं, चाए आज उस तरहां वो बात वैलेड ही नहीं है, फिर भी एक अंध विश्वाश बना चुके हैं, एक जहां भक्ती में बात यहीं होती है, कि पहले परमात्मा को देखो, फिर परमात्मा पे विश्वाश करो, और यहां ये बुद्धी, एक जो अंध विश्वाशी बुद्धी होती है, वो तो फि कोई एक ना लॉजिक देखेगी ना खुछ यह जो शब्द अंध विश्वाश होता है अंधा विश्वाश और यहां तो परमात्मा के दर्शन एक खुली आंखों से करने वाली बात एक छेतंता की बात तो क्या एक किस तरह अपने जीवन में विश्वाश और अंध विश्व इसके बीच में जो वो फाइन लाइन है उसको कैसे उस रेखा को कि इस तरफ पूरण विश्वाश और इस तरफ अंध विश्वाश तो कहां किस तरह किस पल किस तरह जीना है यह ब्रह्म ज्यान तो हर एक के हिस्से में आ गया तो कैसे यह चेतंता को भी अब अपनाया इस चेतन्ता के साथ हर पल जी आ जाए।